क्या आप सोच सकते हैं कि खुली सडक पर आप आलाम से जा रहे हों और अचानक आपकी गाड़ी धर्ती में समा जाए हम किसी बुरे सपने की बात नहीं कर रहे हैं ये हकीकत सामने आई अमेरिका के जौजिया में एक के बाद एक ऐसी कई घटनाए हो चुकी है जो विनाश की चौथी भविश्यवानी कर रही है सडक समा गई पाताल में सुर्चा बन गई सडक सलक में समा गई कार पकी सडक पर बने इस गटे में पूरी की भूरी कार ऐसे समा गई है कि जरा दूर से देखें तो आपको पता भी ना चले ये तस्वीरे अमेरिका के जौजिया की हैं लगातार बारिश के बाद अच्छी खासी पकी सडक चली गई बाताल में उस रास्ते से गुजर रही कार में बैठे शक्स के सपने में भी ये खयाल नहीं आया होगा कि कुछी पल बात वो धर्ती के अंदर होगा कार अपनी स्पीड से जा रही थी और पलक छपकते ही जैसे सडक से गायब हो गई भारी बारिश के चलते जोर्जिया की सडक में भी गठा हो गया था और सडक पर फराठा दोड़ती हुई गाड़ी आकर इसमें ओधे मूँ गिर पड़ी वैसे कार सवार को ज्यादा चोट नहीं आई और उसे सही सलामत बाहर निकाल लिया गया लेकिन धर्ती का ये सिगनल बहुत साफ समझ में आया कि अब कहीं भी किसी का भी अगला कदम उसकी गबर बन सकता है इससे पहले भी ऐसा हो चुका है हाईवे पर रफ्तार से भागती एक कार के ड्राइवर को घनक तक नहीं लगने पाई कि ये सड़क ही उसकी कबर बनने वाली है हाईवे में अचानक दरार पड़ी और फिर उसी दरार में समा गई पूरी कार और अब ऐसी दरावनी दरारे हिंदुस्तान में भी जगा जगा नजर आने लगी है घटना कुछ महिने पहले की है इलाहबाद के समहन गाओं के लोग उस सुबह को शायद ही भूल पाएंगे लोग घरों से बाहर निकले तो सामने थी पांच किलोमीटर लंबी 120 फीट गहरी और करीब 4 फीट चौड़ी दरार ऐसी घटना गाओं के बुज़ुर्गों ने भी नहीं देखी कुई उत्रप्रदेश के हमीरपुर में भी धर्ती ऐसे ही फटी जमीन में आई इस दरार के जायरे में थे आस पास के तेरह गाओं फिर खुछी दिन बाद करीब एक किलोमीटर लंबी दरार नजर आई इटावा में इन तस्वीरों को देख कर आप भी समझ सकते हैं कि अब शायद धर्ती के सहने की शक्ती जवाब देने लगी है वो हर्याली के उजड़ने और खुदरती दौलत के लुटने से बेहद गुस्से में है सवाल ये है कि क्या इंसान धर्ती की इस चेतावनी को समझने के लिए तयार है आज तक प्यूरो